सुबह आठ बजे से पोस्टल बैलेट और साढ़े आठ बजे से एबियम के मतों की गणना होगी प्रारंभ वनकर्मियों द्वारा धूठा प्रकरण में फसाने धंकी दिये जाने पर स्थी को सौपा ग्यापन लोक निर्माण विभाग के कारिपालन यंत्री से हुई अभधरता का इंजीनियर्स में जताया विरोध भारत निर्वाचन आयोग के निर्दिशानुसार मतगणना इस्थल पॉली टेक्निक महाविद्याला में सभी आवशक व्यवस्थाएं सुनिश्चित कर ली गई हैं पॉस्टल बैलेट वा इवियम के स्ट्रॉंग रूम सुबह 6 बजे खोले जाएंगे इसके बाद पॉस्टल बैलेट से मतगणना सुबह 8 बजे और इवियम से मतगणना सुबह 8 बजे से प्रारंब होगी पुलिस अधिक्षक श्री समीर सौरभने पार्किंग व्यवस्था और तीन चलोनों की सुरक्षा व्यवस्था के बारे में जानकारी दी वन विभाग के कर्मचारियों दोरा आदिवासियों को प्रतारित करने वा मारपीट कर जूठा प्रकरण दर्ज करने की धंकी दिये जाने पर उनके खलाफ दंडात्मक करवाई कर शीखर गिरफतार करने की मांग को लेकर सुमवार को मध्यप्रदेश आदिवासी विकास परिशत के जिला अध्यक्ष दिनेश धुरुवे शुभाम उईके की नेतरतु में पीड़त आदिवासी वा उनके परिजनों ने स्पी कारिया लाय पहुँचकर पुलिस अधीख शक को ग्यापन सौपा इस दौरान ग्यापन में उलेक किया गया कि 29 माई को दोपाहर देड़ बजे वन विभाकिया धिकारी करमचारियों द्वारा अपने शास्की वाहन में प्रकाश, पिता, मुलान गोंड, ग्लोकेश, पिता, अंतराम, उईके, ताराचंद, पिता, राम, चंद्र, इड़, प पिताई की गई पर गाउं हैं, वहां से तीन आदिवासियों को फारेश डिपार्टमेंट ने दो फर दो बजे करीब, इनको सिधे उठाके, तिरोडी गेस्ट हाउस में लिजाके, इनके फुठे में गरम पानी डाल डालके, इनको कंटिनी दो से तीन गंटे तक मारते, यह कुछ सेर का माम और इनको मार मार के फूछा गये और इतना मारा इतना मारा क्योंकि जो अपराधी थे, वो पकड़ा भी गये हैं, उनको पूछा गये कि इनको तुम जानते हूं के यहां अपराधी हैं, तो बोली नई जानते हैं तो उसके बाद में इनको छोड़ दिया गया और गाउं से दो किलोमेटर पहले इनको छोड़ा गया और ये चलने लाइक नहीं थे लोक निर्मान विभा के कारेपालन यंत्री बी एस अडमे के साथ उनके चेंबर में घुसकर ठेकेदार द्वारा की गई गाली गलोच वा धमकी देने का मामला लगा तार तूल पकरता जा रहा है इस घटना की मध्यप्रदेश डिप्लोमा इंजीनियर्स असोसियेशन जिला समिती की कड़ी निंदा करते हुए दोशी ठेकेदार अजीत भाटिया वा उसके पुत्र अमंदीप भाटिया निवासी गोंदिया महराश्ट की शीग गिरफतारी कर ठेकेदार को ब्लैक के नाम डिप्टी करेक्टर श्री कॉल को ग्यापन दिया गया इस्थानी मुलना स्टीडियम में 29 मई से आयोजीत 6A साइज हौकी प्रतियोगिता का फाइनल मैच रवीवार की शाम चैलेंजर वा यंग चैंपियन के बीच खेला गया जिसमें चैलेंजर टीम विजय हुई मैच के मुख्य अतिथी के रूप में नहरू स्पोर्टिंग क्लब के अध्यक्ष किरन भाई त्रिवेदी, होकी संग के उपाध्यक्ष विजय वर्मा, क्रीडा निरिक्षक दीपक गिरी गोस्वामी, एतलेटिक्स संग के सच्चिव, नरीश धुवारे, कराटे प्रशिक् इस दोरान आतितियों के हाथो विजेता वा उप विजेता टीम को पुरुसकार वितरण किया गया, इसके अलावा प्रतियोगिता में बहतर प्रदर्शन करने वाले खिलाडियों को भी व्यक्तिगत पुरुसकार दे कर सम्मानित किया गया होकी के प्रति मेरा प्रेम जागा है और आप लोग इसी प्रेम से इसी खेल भावना से खेलते रहे तो मैं आपके साथ हूँ, सदेव रहूँगा, जहां पे भी रहूँ, चाहे वो होकी संग रहे, नहरू स्पोर्टिंग क्लब रहे, या आपका समर कैम्प रहे, गवर्में सब में आगे चल के बढ़ चल के हिस्सा लूँगा, और आप लोगों को प्रोसा हीत करते रहे.